इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आई है जन्द दिन के मौके पर आज मायवती ने सियासी सर्प्राइज दे डला है BSP सुप्रीमो मायवती ने 2014 में अकेले चुनाव लड़ने का एलान कर दिया है मायवती के इस फैसले से ये साफ साफ ये जाहिर हो गया है कि अब उत्तरपदेश में एक तरफ BJP गटबंदन होगी दूसरी तरफ इंडी अलायंस और तीसरी पार्टी BSP होगी मायवती का कहना है कि गटबंदन करने से उनके वोट तो गटबंदन को पार्टी को मिल जाते हैं लेकिन बसपा यानि BSP को गटबंदन के वोट नहीं मिलते हैं वही दूसरी तरफ मायवती ने आज अखिलेश यादव पर भी सीधे हमला बोला उन्होंने कहा कि वो गिर्गिट की तरह रंग बदलते हैं इस चुनाब को लेकर जहां मैं ये बात भी फिर से स्पष्ट करनेना चाहती हूं कि हमारी पार्टी देश में जल्दी ही घोशित होने वाले लोकसभा के याम चुनाब यहां गरीबों अब हम उपेशित वर्गों में से विसेज कर दलितों, आदिवासियों, अती पिछडे वर्गों, मुस्लिम वे अन्य धार्मिक अल्प संक्यत समाज के लोगों के बलबूते पर ही पूरी त्यारी वे दमदारी के साथ अकेले ही लड़े इस हाली में विपक्ष के इंडिया गडवंदन को लेकर जिस परकार से सप्पा मुख्या ने एक सोची संजीर अन्यकी के तहट बीएसपी के लोगों को गुम्रा करने के उदिश्टे से कुछ ही घंटों के अंदर बीएसपी पर्मुक के प्रती जिर्गित की तरह अपना रंग बदला है तो उससे भी पार्टी के लोगों को जरूर साब धान देना है अब वही राम लला की परान प्रतिष्ठा पर भी मायवती ने विपक्ष को जटका दिया उन्होंने कहा कि 22 जनवरी को कारिकरम उनकी पार्टी स्वागत करती है इस कारिकरम का लेकिन इससे पहले गठबंदन के बारे में बात करते हैं अमित इस वक्त हमारे साथ लाइफ ज चल रही है लेकिन वही मायवती जी ने जो कहा है अपने जनम दिन पर ये क्या उत्तर प्रदेश की कहानी में एक ट्विस्ट लाता है लोकसबाद चुनाव 2024 के मद्दे नजर जी आप बिल्कुल देखे साथ दिन बात तो भगवान स्री राम अपने नब्य अद्दिब्य अलोकी मंदिल में विरजमान हो जाएंगे लेकिन आज मायवती ने अपने जनम दिन के मौके पर इंडिया गडबंदन को सर्प्राइस दिया और बहुत बड़ा जटका दिया है और बिएसपी इंडिया गडबंदन में शामिल हो सकती है तो ऐसे में आज का जो प्रेस कॉंफरेंस है मायवती का उन्हों ने इंडिया गडबंदन की जो मंसा थी उस पर पानी फेर दिया है और इंडिया गडबंदन चाहती थी कि जो बिएसपी का वोड़ बैंक है आप के प्रदेश की तस्वीर पूरी तरीके से साफ है, एक तरफ बीजेपी होगी, दूसरी तरफ इंडिया गडबंदन, तीसरी तरफ बीएसपी टाल ठोक कर खड़ी होगी, तो जाहिर तोर पे ये इंडिया गडबंदन के लिए खत्रा है और जिस तरीके साज अगलेस यादवाप बीएसपी किया हो सकता नहीं है, तो ऐसे में गिरगिट की तरह रंग बदलने वाली जो बात है, वो मायवती ने साफ साफ हमला किया है अखिलेस पर जी, तो अखिलेस यादव पर हमला किया, गिरगिट की तरह रंग बदलता है, पर मायवती जी ने कहा, देखे, हमारे का उनकी पार्टी जोरों से स्वागत करती है मायवती ने कहा कि राम लला की प्राण प्रतिष्टा का निर्मान निमंत्रन मिला है हाला कि मायवती ने साफ तोर पर काया कि उन्होंने अभी प्राण प्रतिष्टा के कारेक्रम में जाने का फैसला लिया नहीं है मायवती जी का क अभी कोई प्षैसला नहीं लिया हैं कोछि अभी मैं अपने पार्टी की काम में बहुत व्यस्न हूँ लेकिन अयुद्या में 22 जन्वरी को राममंदिर को लेकर जो भी कारे करम होने के लिए जा रहा है उसका हमारी पार्टी को कोई भी अतराज नहीं है उसका हम स्वागत करते हैं धर्म जो बड़ा वोट बैंक है उस पर मायवती की नज़र है और जिस तरीके से अखलेस यादों ने पहले लगातार समझवादी पार्टी के तरब से सवाल उठाये जा रहे थे हैं और मंदिर ट्रस्ट पर सवाल उठाने के बाद अब अखलेस यादों ने कहा कि 22 तारीक के बाद समाजवादी पार्टी जाएगी आज कॉंग्रेस पार्टी के जो बड़े नेता है यूपी कॉंग्रेस अध्धैक्ष और तमाम दूसरे बड़े नेता वो आज आयोतिया में है इसनान करने के बाद सीधे हनुमान गड़ी रामलला का दर्सन करेंगे तो जाहिर तोड़ पर हर कोई चाहता है ती सनातन धर्मियू जो है उनको कहीं से ठेस ना पहुंचा जा है क्योंकि आने वाले दिनों में 2024 लोगसवाद चुना हुआ है तो मंदिर के परिसर के आस पास से आप लाइफ जुड रहे हैं इस वक्त सपना शुकला भी हमारे साथ लाइफ जुड रही है सर्यू घाट से सपना जी आपके साथ साथ कौन कौन है आज क्या लेकर आई है आज़ा खाडा में हमारे ली आनन्द मैं इस वक्त आनन्द के सागर में डूबी हुई हूँ मैं आपको बता दूँ क्योंकि आयोधिया में जो आया है वो राम में हो रहा है कुछ कहने सुनने की ज़रत नहीं अपने आप ही आपके मुख से शब्द निकलने लगेंगे मैं इस वक्त अप एक नाव में नौका विहार इसे कहें हम तो नौका विहार हम कर रहे हैं करन अरजुन मेरे साथ में और साथी साथ कुछ संत मेरे साथ है और एक चोटी सी बच्ची जो सीता स्वरूप लेकर आई है इसने कहा मैं भी आपके साथ चलूँगी और किशोर अवस्था में तो सभी भगवान का ही पोते हैं तो यह मत जानकी हमारे साथ हैं सबसे पहले मैं शुरू करूंगी करन अरजुन से क्या सुना रहे हैं सबसे पहले सर्यू के तीरे हैं बिल्कुल सर्यू तटपर हैं तो राम चरन सुखदाई भजमन राम जी का जो नाम है और चरन है इतना शुखदाई है कि सर्यू मैया कल-कल करती हुई आयोधिया को सीचती है राम चरन सुखदाई भजमन राम चरन सुखदाई जही चरनन से निकसी सुरसरी संकर जटा समाई जटा संकर नाम पड़ो है जटा संकरी नाम पड़ो है त्रिवुबन तारन दाई भजमन राम चरन सुखदाई वाँ बाकई राम चरन सुखदाई है और आपने कल मुझे बड़ा अच्छा एक भजन सुनाया था कि कैसे कार सिवक से जुड़ा हुँ आपने वो भजन सुनाया फिर नई आयोध्या को लेकर सुनाया मैं चाहूंगी वो जरूर आप सुनाया एक पर फिर मैं अपने संतों के पास आती हो एक गीत है आयोध्या की उपासनाओं में परमपराओं में बंदा हुआ जो स्टडियों से गाती हुई अध्या आ रही है और सर्यू मैया में कलकल करता हुआ निव जेटिन के जितने भी दर्सक है मानिए ये कि बहतरीन शो है ऐसा शो बहुत कम मिलता है इतना अनंद की लहर मुख्य लहर शीत लहर के लावा राम लहर तो यहीं पर है एक बास जोर से जैर सिया राम बोल दीजा आप लोग बड़ी शांती से बैठे है जैर सिया राम जी की प्यारी राज धानी लागे मुह मीठो मीठो सर्यू जी की पानी लागे सिता राम जी की प्यारी राज धानी लागे मुह मीठो मीठो सर्यू जी की पानी लागे जनम भूमी चोटी छावनी रंग महल हनुमान गड़ी अति सुन्दर श्वयम जगत के मालिक बैठे सुन्दर श्वयम जगत के मालिक बैठे कनक भावन के अंदर सीता राम जी की रूप सुख खानी लागे आति प्यारी लागे मोहे मिठो मिठो सर्यू जी की पानी लागे सीता राम जी की प्यारी राज धानी लागे मिठो मिठो सर्यू जी की पानी लागे चीक है हम और आपसे भजन सुनेंगे लेकिन ये बताइए कि आप क्यू सीता बनी हैं क्या जानती हैं सीता के बारे में मुजे पोग्राम करना था ता सीटा बारे किया जानती है। जानती है कुस्ती मा के बारे में। क्या बताոिए। नो बहुते ही आगयाकारे थे… जानती है क्ला सब्दक भाव ? हमारे साथ में कुस्छ संत भी है। सबसे पहले मैं आपके दर्शकों को आप ने कहा कि ऐसे आप देख रहे हैं अयोध्या अतिस उंदर है बग्वान स्री राम ने कहा है आत प्रिय मोह北 के वासी हमको आयोध्या के वासी बहुत प्रिय है तो आपको मैं बता दू आयोध्या में जब स्री रागोजी भी राजमान होने जा रहे हैं